राशन कार्ड, जी हाँ दोस्तों, आज हमें मालूम पड़ा हमारे राशन कार्ड की अहमियत। जब लगभग सभी मजदूर या मध्यम वर्गीय श्रेणी परिवारों को दिया जाने लगा राशन, गेहूँ या चावल और दाल, कोरोना संकट काल में। अब जैसा कि जो nfsa खाद्य सुरक्षा योजना के तहत जो पंजीकृत थे उनको तो मिल गया, लेकिन जो खाद्य सुरक्षा योजना में पंजीकृत नहीं थे उनको लगभग नहीं मिला। यही बड़ा कारण रहा प्रवासी मजदूरों का अपने गांव, अपने राज्य जाने का। इसलिए अब क्या है, एक जून से ek desh ek rashan card स्कीम को लागू किया गया है। क्या है यह पूरी स्कीम, कैसे जानेंगे कि क्या फ़ायदा होगा, इसके लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक कर सकते हैं और जान सकते हैं पूरी खबर कि किस तरह एक राशन कार्ड एक देश के लिए काम करेगा। जैसा कि मैं बता दूं, खाद्य सुरक्षा योजना में कैसे जोड़ना है आपको अपना राशन कार्ड। जैसे आपने राशन कार्ड बनवा लिया है और उसको खाद्य सुरक्षा योजना में जोड़ना है तो उसके लिए आपको nfsa के वेबसाइट पर जाना होगा और वहाँ लिखा है खाद्य सुरक्षा योजना में आवेदन। उस फार्म को डाउनलोड करना है या ई मित्र की सहायता से आपको भरना है। उसके बाद आपके पास आपके आधार कार्ड, जन आधार कार्ड और फोटो आदि के विभिन्न डॉक्यूमेंट्स को स्कैन करके पीडीएफ फाइल में अपलोड किया जाएगा ई मित्र के जरिए और उसको क्या है सबमिट कर दिया जाएगा। इसके बाद आपके पास पंजीकरण संख्या आ जाएगी, खाद्य सुरक्षा योजना में पंजीकरण संख्या आ जाएगी। उसके बाद 30 दिन के अंदर लगभग अधिकारी विशेष अपना सत्यापन कर लेगा कि यह व्यक्ति विशेष खाद्य सुरक्षा योजना में जोड़ने लायक है या नहीं है, किस कैटेगरी से है, जैसे मजदूर है, मजदूर में भी कौन सा काम करता है आदि विभिन्न जानकारियाँ, सदस्यों की जानकारियाँ भरनी होती है इस फार्म में, वो कि सब भर दी जाएगी। इसके अलावा ये तो था ऑनलाइन फॉर्म भरने का प्रोसेस। इसके अलावा आप इस फार्म को डाउनलोड करके भी भर सकते हैं, चाहे वो शहरी व्यक्ति हो चाहे ग्रामीण व्यक्ति हो। राशन कार्ड में खाद्य सुरक्षा योजना का लाभ पाने के लिए यानी महीने का राशन गेहूँ कैसे मिले, इसके लिए आपको आवेदन कर सकते हैं, चाहे शहरी हो चाहे ग्रामीण हो। खाद्य सुरक्षा योजना आवेदन फॉर्म को डाउनलोड करके उसका प्रिंट ले सकते हैं और उसमें फ़ोटो लगाते हुए विभिन्न डॉक्यूमेंट्स को सबमिट करते हुए रसद विभाग या खाद्य सुरक्षा विभाग में जमा कर सकते हैं, या फिर आप आपके राशन डीलर के पास भी इस फार्म को जमा कर सकते हैं। इसमें आपका एक मोबाइल नंबर ज़रूर होना चाहिए, आधार कार्ड आदि की प्रति भी लगेगी इस फॉर्म में, साथ ही वोटर लिस्ट आदि भी लगती है और वोटर कार्ड भी लगता है। इसके अलावा जैसा कि आपका कोई पुराना राशन कार्ड हो तो उसका ब्यौरा भी दिया जा सकता है। साथ ही आप देख लें जो फार्म में कॉलम दिए गए हैं आप पर लागू होते हैं तो उनको ज़रूर भरें और लागू नहीं होते हैं तो उसे ना भरें। अगर आप सही सही जानकारी देंगे खाद्य सुरक्षा के फॉर्म में, गेहूं चालू करने वाले फॉर्म में, तो ज़रूर ही आपका गेहूं मासिक यानी राशन डीलर के यहाँ गेहूं मिलना या चावल मिलना चालू हो जाएगा। तो ये थी बड़ी खबर। अब बात कर रहे थे हम ek desh ek rashan card की। जैसा कि प्रवासी मजदूर एक राज्य से दूसरे राज्य चले गए, उनके पास राशन कार्ड अपने राज्य का था, वहाँ उनको दूसरे राज्य में नहीं मिला राशन, जिसके कारण उन्हें अपने घर यानी अपने काम करने वाली जगह को छोड़कर जाना पड़ा। अब ek desh ek राशन स्कीम, एक कार्ड स्कीम के तहत उन प्रवासी मजदूरों को जहां वो काम कर रहे हैं वहां के राशन डीलर द्वारा भी राशन दिया जाएगा उचित मूल्य की दुकान के द्वारा, चाहे वो गेहूं हो, चाहे चावल हो, चाहे दाल हो, चाहे केरोसिन हो, जो भी सरकारी वितरण प्रणाली में शामिल है वो सारी वस्तुएं उस व्यक्ति विशेष को, प्रवासी मजदूर को मिल जाएगी ek desh ek rashan card yojana के तहत, जो कि 1 जून 2020 से चालू हो गई है। इसी के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब कर लें DK Hindi news YouTube channel को, ताकि मिलती रहे अच्छी और बढ़िया जानकारियाँ।